नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Easy Naukri YouTube चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे महत्वपूर्ण पुस्तकें 2022। Very very important video, complete video, video को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, अगस्त 2022 में लॉन्च लॉकडाउन लिरिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये जो पुस्तक लिखी थी ये संयुक्ता दश के द्वारा लिखी गई थी, जो कि एक कलेक्शन ऑफ पोएम है, यानी कि इसमें इस पुस्तक में बहुत सारी पोएम का कलेक्शन किया गया है जिसका नाम रखा गया है लॉकडाउन लिरिक्स। ये आपको ध्यान में रखना है, संयुक्ता दश के द्वारा लिखी गई थी और इसकी जो लॉन्चिंग थी वो उड़ीसा के सीएम हैं नवीन पटनायक, उनके द्वारा लॉन्चिंग की गई थी इस पुस्तक की। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे Easy Naukri YouTube चैनल पर नए हैं, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करें, जिससे कि हमारी वीडियो की रेगुलर नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। वीडियो पसंद आ रही है लाइक शेयर और अपने वैल्यूएबल कमेंट ज़रूर करते रहिए। दोस्तों अगर आप हमें आर्थिक सहायता पे करना चाहते हैं तो आप Youtube पर सुपर thanks के जरिए आप सुपर thanks हमें पे कर सकते हैं। दोस्तों अगर इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो दोस्तों हमारा Telegram आपको ज्वाइन करना है, जो जिसका कि लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। कुछ फर्जी चैनल हमारे नाम से खुल गए हैं या हमारा कंटेंट शेयर कर रहे हैं, प्लीज़ उन चैनलों को ज्वाइन ना करके हमारा ऑफिशियल चैनल ज़रूर ज्वाइन करें। लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जुलाई 2022 में लॉन्च दिलीप कुमार पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों जाने माने अभिनेता हैं, इनका नाम है दिलीप कुमार। इन्हें दोस्तों पहले यूसुफ खान के नाम से भी जानते थे, अब इन्होंने नाम चेंज कर लिया था पहले, जिस जिससे कल यूसुफ खान से इन्होंने दिलीप कुमार चेंज कर लिया था, जो कि काफ़ी भारत में काफ़ी चर्चित रहे दोस्तों इस अभिनेता। इनका नाम है दिलीप कुमार। दोस्तों इन पर एक बायोग्राफी लिखी गई है, किस नाम से? Dilip Kumar in the shadow of a legend. एक तरह की बायोग्राफी है दोस्तों जो कि लिखी गई है दिलीप कुमार पे। किसके द्वारा लिखी गई है? फैजल फारूकी के द्वारा लिखी गई है। आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, किसके द्वारा? फैजल फारूकी के द्वारा ये दिलीप कुमार नाम पुस्तक ये लिखी गई है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। जुलाई 2022 में launch beyond the misty veil पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? बियॉन्ड the misty wheel. तो दोस्तों ये जो पुस्तक लिखी है ये आराधना जौहरी जौहरी के द्वारा लिखी गई है दोस्तों। ये बेसिकली उत्तराखंड में जितने भी मंदिर हैं उनकी कहानियों से भरी हुई है दोस्तों। बियॉन्ड the misty wheel जो पुरानी मंदिरों के ऊपर पुरानी कहानी, चर्चित कहानी चलती आ रही हैं, उनके ऊपर लिखी है। किसके द्वारा? आराधना जौहरी के द्वारा। ये एक सीनियर आईएएस ऑफिसर हैं उत्तराखंड में दोस्तों, उनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है और इसकी जो लॉन्चिंग है वो उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी के द्वारा लॉन्च की गई थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जुलाई 2022 में launch McMahon line, double star question है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बुक है, पूछी जा सकती है। The McMahon line पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इसकी पुस्तक के जो लेखन है वो जनरल जे जे सिंह है। क्या नाम है इनका? जे जे सिंह। ये रिटायर जनरल हैं दोस्तों और इन्होंने हाल ही में पुस्तक लिखी है the McMahon line. कोई मुझे बता सकता है मैकमोहन रेखा भारत और किस देश के बीच है? कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
इस पुस्तक की जो लॉन्चिंग है वो हिमाचल प्रदेश के गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर के द्वारा की गई थी। ये आपको ध्यान में रखना है, जे जे सिंह द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। जुलाई 2022 में स्वाधीनता संग्राम ना सुरवीरो पुस्तक किसके द्वारा लॉन्च की गई? तो दोस्तों ये लॉन्च की गई मीनाक्षी लेखी के द्वारा, जो कि वर्तमान में केंद्रीय विदेश और संस्कृति राज्य मंत्री हैं दोस्तों। और इन्होंने स्वाधीनता संग्राम ना सुरवीरो नामक पुस्तक में दोस्तों 75 स्वतंत्रता सेनानियों का जश्न मनाया। यानी कि ये जो पुस्तक है दोस्तों इसमें 75 फ्रीडम फाइटर हैं दोस्तों और उनका इसमें जिक्र किया गया है दोस्तों, और इस नाम से ये पुस्तक लॉन्च की गई है। किसके द्वारा? मीनाक्षी लेखी के द्वारा इन्होंने लॉन्चिंग करी है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। जुलाई 2022 में लॉन्च गेटिंग द ब्रेड पुस्तक के लेखक कौन है? इस पुस्तक का नाम है getting the bread the Gen Z way to success. ये आपको ध्यान में रखना है, या जनरल वे टू सक्सेस कह सकते हैं आप। ये पुस्तक किसने लिखी है दोस्तों? ये लिखी है प्रार्थना बत्रा ने। ये आपको ध्यान में रखना है, ये मशहूर यूट्यूबर हैं, इनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है दोस्तों। और इसका जो अनावरण है यानी कि पुस्तक की जो लॉन्चिंग है वो की थी मशहूर आई स्पोर्ट आइकॉन जो कि रेसलर हैं दोस्तों साक्षी मलिक के द्वारा। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। इस पुस्तक का नाम है गेटिंग द ब्रेड और किसने लिखी? ये मशहूर यूट्यूबर हैं दोस्तों प्रार्थना बत्रा। ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन पे देख लेते हैं दोस्तों। जुलाई 2022 में launch the life and times of George Fernandes पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों जॉर्ज फर्नांडिस के ऊपर ये पुस्तक लिखी गई है, एक तरह की बायोग्राफी है दोस्तों। और ये किसके द्वारा लिखी गई है? सबसे पहले बुक का नाम याद रखिएगा, the life and times of George Fernandes. आपको पता ही है जॉर्ज फर्नांडिस कौन थे, भारत के पूर्व रेलवे मिनिस्टर भी रह चुके हैं जॉर्ज फर्नांडिस। और ये जो पुस्तक लिखी गई है ये राहुल रामागुंडम के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा? राहुल रामागुंडम के द्वारा। ये आपको ध्यान में रखना है, किसके ऊपर? जॉर्ज फर्नांडिस के ऊपर। डबल स्टार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। जुलाई 2022 में लॉन्च अष्टांग योग पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये जो पुस्तक लिखी गई है ये डॉक्टर सोनू फोगाट के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा? सोनू फोगाट के द्वारा। और इस पुस्तक का नाम है अष्टांग योग, ये आपको ध्यान में रखना है। और हाल ही में हरियाणा के जो चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर, उनके द्वारा इस पुस्तक की लॉन्चिंग की गई। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जुलाई 2022 में चर्चित Gautam Adani the man who change India पुस्तक के लेखक कौन है? एक तरह की गौतम अडानी पर बायोग्राफी है दोस्तों, किसने लिखी है? Very very triple star question exam में पूछा जा सकता है। तो Gautam Adani the man who change India, तो ये पुस्तक लिखी है आर एन भास्कर ने। किसने? आर एन भास्कर के द्वारा लिखी गई है और किसके ऊपर बेस्ड है? गौतम अडानी के ऊपर। ये आपको ध्यान में रखना है। ये दोस्तों अभी लॉन्च नहीं हुई, ये अक्टूबर 22 में लॉन्च की जानी है, लेकिन काफ़ी चर्चा में रही है, एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। गौतम अडानी इस पुस्तक का नाम है, किसने लिखी है? आर एन भास्कर ने।
अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। जून 2022 में चर्चित भारतीय संविधान अनकही कहानी पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों जून 2022 में एक चर्चा में रही इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन अनकही कहानी पुस्तक इसका नाम है दोस्तों। भारतीय संविधान हिंदी में ही याद रखना, हिंदी में ही पूछी जाएगी अगर आई तो। डबल स्टार क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान अनकही कहानी इस पुस्तक के लेखक है दोस्तों राम बहादुर राय के द्वारा लिखी गई है और इसकी जो लॉन्चिंग है दोस्तों पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जून 2022 में चर्चित बिजनेस ऑफ स्पोर्ट पुस्तक के लेखक कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पुस्तक है क्योंकि दोस्तों ये इंडिया की पहली ऐसी पुस्तक है जो स्पोर्ट की जिसमें मार्केटिंग की जा रही है, स्पोर्ट मार्केटिंग पर पहली ऐसी पुस्तक है दोस्तों, इसलिए इंपॉर्टेंट है। इस पुस्तक का नाम है business of sport the winning formula for success. तो दोस्तों ये जो पुस्तक है ये किसने लिखी है? ये लिखी है विनीत कणिक ने। किसने? विनीत कणिक ने, जो कि एक स्पोर्ट ऑथर हैं दोस्तों, अखबारों में अपने लेख लिखते हैं दोस्तों। इनका नाम है विनीत कणिक। इनके द्वारा ये पुस्तक बिजनेस ऑफ स्पोर्ट लॉन्च की गई है दोस्तों। और लॉन्चिंग की मैं बात करूं, विनीत कणिक ने तो लिखी है, लॉन्चिंग की मैं बात करूं तो ये महाराष्ट्र के जो राज्यपाल हैं दोस्तों, इनका नाम है भगत सिंह कोश्यारी, इनके द्वारा ये पुस्तक लॉन्च की गई है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगस्त 2022 में चर्चित rusty skies and golden winds पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों rusty skies and golden winds ये पुस्तक है दोस्तों, ये एक छोटी सी बच्ची 11 साल की बच्ची के द्वारा लिखी गई है। इनका नाम है संध्या शर्मा। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, आप देख सकते हैं फोटो में ये 11 साल की बच्ची है संध्या शर्मा आ, इसके लेखक हैं दोस्तों। और इसकी जो लॉन्चिंग की है दोस्तों स्टेट के साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्टर हैं जिनका नाम है डॉक्टर जितेंद्र सिंह, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मई 2022 में चर्चित द इंडिया स्टोरी पुस्तक के लेखक कौन है? Very very double star triple star question दोस्तों। द इंडिया स्टोरी के पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? ये जो पुस्तक लिखी है बिमल जालान के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा दोस्तों? बिमल जालान के द्वारा। दोस्तों ऑप्शन में मिस्टेक हो गया है, इसमें एक भी ऑप्शन बिमल जालान के नाम से नहीं है, लेकिन आप सॉल्यूशन देख सकते हैं, तो मिस्टेक हो गया दोस्तों। जो आंसर होना चाहिए वो है विमल जालान, जो कि भारत के सॉरी आरबीआई के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। और हाल ही में इन्होंने द इंडिया स्टोरी पुस्तक लिखी है, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। अगस्त 2022 में चर्चित डेंजरस अर्थ पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये पुस्तक के काफ़ी चर्चा में रही थी दोस्तों, ये मरीन बायोलॉजिस्ट हैं इसके लेखक और इनका नाम है दोस्तों एलन प्रेगर। क्या नाम है दोस्तों? एलन प्रेगर इनका नाम है और ये मरीन बायोलॉजिस्ट हैं और हाल ही में दोस्तों इन्होंने डेंजरस अर्थ पुस्तक नाम से ये एक पुस्तक लॉन्च की है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। मई 2022 में चर्चित रेत समाधि पुस्तक जिसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया के लेखक कौन है? तो दोस्तों आप सभी जानते हैं इनके लेखक का नाम है गीतांजलि श्री। इन्होंने हिंदी में पुस्तक लिखी थी रेत समाधि, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और इन्हें अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 मिला था। और आपको ये भी पता है कि जो बुकर पुरस्कार होता है हमेशा अंग्रेजी वर्जन में मिलता है, तो इसका जो हिंदी जो रेत समाधि लिखी गई थी इसका इंग्लिश ट्रांसलेट किया था इन्होंने। इनका नाम है दोस्तों डेजी रॉकवेल, ये अमेरिका से बिलोंग करती हैं दोस्तों। जब जाके रेत समाधि हुई टॉम ऑफ सैंड के नाम से, टॉम ऑफ सैंड को मिला दोस्तों फिर दो हज़ार बाईस का इंटरनेशनल मैन बुकर प्राइज़, और इसकी जो राशि है दोनों में यानी कि गीतांजलि श्री और डेजी रॉकवेल दोनों में आधी आधी बट गई। बेसिकली जो गीतांजलि श्री है वो उत्तर प्रदेश की मैनपुरी से बिलोंग करती हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो मई 2022 में चर्चित लिसन टू योर हार्ट पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों जाने माने राइटर हैं दोस्तों, बच्चों पर ये पुस्तक लिखते हैं, इनका नाम है रस्किन बॉन्ड। ये आपको ध्यान में रखना है, हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं और हाल ही में इनकी नई पुस्तक आई है listen to your heart the London adventure, यानी कि लंदन एडवेंचर के बारे में बताया है इन्होंने इस पुस्तक में। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मई 2022 में द हार्डेस्ट प्लेस पुस्तक ने विलियम ई कोल्बी अवार्ड 2022 जीता। इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये जो पुस्तक लिखी है वेस्ले मॉर्गन के द्वारा लिखी गई है द हार्डेस्ट प्लेस, और हाल ही में इसे दोस्तों विलियम ई कॉल्बी अवार्ड 2022 से भी सम्मानित किया गया था। बेसिकली दोस्तों अफगानिस्तान में जो वार हुए थे उसके ऊपर ये पुस्तक लिखी हुई है, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगस्त 2022 में launch lion of the skies पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों lion of the skies Hardit Singh Malik, यानी कि हरदीप सिंह मलिक के ऊपर दोस्तों ये पुस्तक बेस्ड है, जो कि इंडिया के पहले फाइटर पायलट थे दोस्तों और जिन्होंने वर्ल्ड वार में पार्टिसिपेट किया था। हरदीप सिंह हरदीप सिंह मलिक इनका नाम है। इनके ऊपर एक पुस्तक लिखी गई है स्टीफन बेकर के द्वारा। किसके द्वारा? स्टीफन बार्कर के द्वारा। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। हरदीप सिंह मलिक कौन है, स्टेटिक जी के में पूछा जा सकता है। ये इंडिया के पहले फाइटर पायलट हैं जिन्होंने वर्ल्ड वार में हिस्सा लिया था, ये आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अप्रैल 2022 में चर्चित not just a night watchman my innings in the BCCI. तो दोस्तों ये पूर्व कैग रह चुके हैं दोस्तों और इन्हें बीसीसीआई में पद दिया था जांच वांच करने के लिए। तो दोस्तों इन्होंने एक पुस्तक लिखाई है जब ये बीसीसीआई में पद पर थे, not just a night watchman my innings in the BCCI. BCCI के बारे में बताएगा कैसे बताया है इन्होंने कि कैसे मैंने बीसीसीआई में काम किया। तो इस पुस्तक का नाम है not just a night watchman my innings in the BCCI. इस पुस्तक के लेखक हैं विनोद राय, जो कि भारत के पूर्व कैग भी रह चुके हैं, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। ये आपको ध्यान में रखना है। Rupa publication India private limited के द्वारा ये पुस्तक लॉन्च की गई है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मई 2022 में चर्चित हु इज़ वोलोदिमीर जेलेंस्की पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये तो आपको पता ही होगा, यूक्रेन रशिया में विवाद चल रहा है दोस्तों। यूक्रेन के
राष्ट्रपति हैं दोस्तों, इनका नाम है वोलोदिमीर जेलेंस्की। इनके ऊपर एक बुक लिखी गई है दोस्तों, काफ़ी करंट अफेयर का चर्चा का विषय रही थी दोस्तों, जो कि लिखी है जेम्स आर रॉडने, या इसे कह, इन्हें कहते हैं हम जेम्स रॉडने के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है, who is Volodymyr Zelensky. Basically इनके बारे में बताया गया है कि ये हास्य कलाकार है, साथ के साथ ये भी बताया गया है कि इनकी क्या रणनीति है रशिया यूक्रेन वॉर में। तो ये महत्वपूर्ण पुस्तक लिखी है जेम्स रॉडने ने, काफ़ी चर्चित भी रही थी ये पुस्तक। इस पुस्तक का नाम है दोस्तों who is Volodymyr Zelensky, ये आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। मई 2022 में चर्चित द वर्ल्ड ऑर्डर पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इस पुस्तक के जो लेखक हैं वो हैं व्लादिमीर पुतिन, जो कि रशिया के राष्ट्रपति हैं दोस्तों। ये भी काफ़ी चर्चा में रह रही है क्योंकि दोस्तों रशिया यूक्रेन में युद्ध हो रहा है एक तरह से, और दोनों में मनमुटाव भी है दोस्तों। और ये वर्ल्ड ऑर्डर जो पुस्तक लिखी थी ये इन्होंने दोस्तों बेसिकली 2021 में लिखी थी दोस्तों। उसी के दौरान इसमें कुछ बातें भी बताई गई थी व्लादिमीर पुतिन के द्वारा, तो ये काफ़ी चर्चा में रह, रही है ये पुस्तक। इसका नाम है the world order new rules और ए गेम विदाउट रूल्स। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, ये जो रशिया के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, उनके द्वारा ये लिखी गई है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं दोस्तों। मई 2022 में प्रकाशित ए प्लस कॉल्ड होम, ये आपको ध्यान में रखना है, ए प्लेस कॉल्ड होम इस बुक का नाम है दोस्तों। ये जो लिखी गई है दोस्तों ये प्रीति शनॉय के द्वारा लिखी गई है, ये आपको ध्यान में रखना है। हार्पर कॉलिंस ने इसका पब्लिकेशन किया है, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। इसका नाम क्या है बुक का? ए प्लेस कॉल्ड होम, जो कि प्रीति शनॉय के द्वारा लिखी गई है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मई 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विचारों पर आधारित Modi at the rate twenty dreams meeting delivery का विमोचन किसने किया? तो दोस्तों मोदी जी के जो विचार हैं या आगे क्या करना चाहते हैं उसके बारे में दोस्तों ये एक पुस्तक निकाली गई है जिसका नाम है Modi at the rate twenty dreams meeting delivery. ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, बुक का नाम है। इसे किसने रिलीज किया या इसका विमोचन किसने किया? यह है भारत के उपराष्ट्रपति, इनका नाम है वेंकैया नायडू। ये आपको ध्यान में रखना है। इनके द्वारा इस पुस्तक का विमोचन किया गया। किसके ऊपर बेस्ड है? तो दोस्तों नरेंद्र मोदी जी के विचारों के ऊपर बेस्ड है दोस्तों। बेसिकली ये जो बुक्स है इनकी आ, जो भाषा है, भाषण है या जितने भी विचार हैं नरेंद्र मोदी जी के, भारत के प्रधानमंत्री के, तो दोस्तों उसका एक संकलन किया है। बेसिकली ये जो एडिट की है बुक, ये ब्लू क्राफ्ट डिजिटल फाउंडेशन के द्वारा एडिट की गई है और इसका विमोचन भारत के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के द्वारा किया गया है। इस पुस्तक का नाम है, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है, डबल स्टार क्वेश्चन है, Modi at the at the rate twenty dreams meeting delivery. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मई 2022 में प्रकाशित the struggle for police reform in India पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों इस ये जो पुस्तक लिखी है ये लिखी है प्रकाश कुमार ने, सॉरी प्रकाश सिंह के द्वारा लिखी गई है दोस्तों, जो कि पूर्व आईपीएस रह चुके हैं, यानी कि एक्स इंडियन पुलिस सर्विस के ऑफिसर रह चुके हैं दोस्तों। इनका नाम है प्रकाश सिंह और हाल ही में इन्होंने पुस्तक लिखी है the struggle for police reform in India, rurals police to people police, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और इसे जो रिलीज़ किया गया था भारत के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के द्वारा रिलीज किया गया था। और दोस्तों भारत के उपराष्ट्रपति जो भी रिलीज़ करते हैं वो अपने आप में एक इंपॉर्टेंट बुक होती है दोस्तों। ये रूपा पब्लिकेशन के द्वारा पब्लिश की गई है। इस पुस्तक लिखी है दोस्तों प्रकाश सिंह के द्वारा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मई 2022 में चर्चित लीडर्स पॉलिटिशियन सिटीजन पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये जो पुस्तक लिखी है, सबसे पहले ये फुल फॉर्म देख लेते हैं दोस्तों, बुक का पूरा नाम क्या है। तो leaders politician citizen 50 figure who influence India politics, ये लिखी गई है दोस्तों रशीद किदवई के द्वारा। बेसिकली इसमें बताया गया है यानी कि इंडिया में जितने भी प्रधानमंत्री रहे थे, अटल बिहारी से इंदिरा गांधी से लेकर जितने भी प्रधानमंत्री है, जितने भी बड़े बड़े पॉलिटिशियन जो रहे थे, उनके बारे में एक ऐतिहासिक किताब लिखी गई है राशिद किदवई के द्वारा। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। मई 2022 में चर्चित गृह मंत्री अमित शाह पर आधारित अमित शाह अनी भाजपची वच्चल किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो दोस्तों ये अमित शाह पे एक बुक निकाली गई है दोस्तों, जिसका इंग्लिश में अगर मैं बात करूं तो इसे कहेंगे Amit Shah and the march of BJP, यानी कि अमित शाह के साथ साथ जो बीजेपी के है वो कैसे आगे बढ़ी, इसके बारे में इस बुक में बताया गया है। बेसिकली ये जो रिलीज की गई है ये महाराष्ट्र सरकार के द्वारा, यानी कि प्रेजेंट में महाराष्ट्र सरकार आरएसएस की है, लेकिन जो पूर्व में सरकार थी वो बीजेपी की थी। यानी कि महाराष्ट्र के जो पूर्व मुख्यमंत्री थे देवेंद्र फडणवीस, जो कि फॉर्मर सीएम रहे थे महाराष्ट्र के, उन्होंने इसका विमोचन किया। इस बुक का नाम है दोस्तों Amit Shah and the march of BJP. Marathi में बात करूं तो इसे हम कह देंगे अमित शाह अनि भाजपची वच्चल, ये आपको ध्यान में रखना है। और बेसिकली ये मराठी में लिखी गई है। ओरिजिनली जो लिखी गई थी दोस्तों वो डॉक्टर अनिर्बन गांगुली व शिवानंद द्विवेदी के द्वारा लिखी गई थी और इसे मराठी में ट्रांसलेट किया गया है ज्योत्सना कोलतकर, ये आपको ध्यान में रखना। और हाल ही में जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके थे बीजेपी पार्टी से देवेंद्र फडणवीस, उन्होंने इस बुक का विमोचन किया, ये आपको ध्यान में रखना। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अप्रैल 2022 में चर्चित the boy who wrote a constitution, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। The boy who wrote a constitution ये एक बुक है दोस्तों जो कि लिखी गई है दोस्तों राजेश तलवार के द्वारा, ये आपको ध्यान में रखना है। किसके द्वारा लिखी गई है? राजेश तलवार के द्वारा, ये आपको ध्यान में रखना है। The boy who wrote a constitution a play for children on human rights, ये पुस्तक का नाम है, ये आपको ध्यान में रखना है। बेसिकली एक बच्चों के लिए पुस्तक है, या इसे कैटेगरी में देख लें चिल्ड्रन बुक। बेसिकली अभी डॉक्टर बी आर अंबेडकर की एक सौ इकतीसवीं बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई थी और उस दिन पर ये दोस्तों ये बुक पब्लिश की गई थी, आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों आ, कोई मुझे बता सकता है आप में से जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे उनका जन्म दिवस हम किस तिथि को मनाते हैं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
अप्रैल 2022 में चर्चित here yourself, here yourself यानी कि अपने आप को सुनना। अगर मैं इंग्लिश में अनुवाद करूं, वैसे ये इंग्लिश में ही आपको याद रखनी है, अगर एग्जाम में पूछ आ, आई आपसे, आपके एग्जाम में आई तो here yourself के नाम से ही आएगी। ये जो पुस्तक लिखी गई है ये प्रेम रावत के द्वारा लिखी गई है, here yourself. इसका हिंदी ट्रांसलेट होगा अपने आप को सुनना। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अप्रैल 2022 में चर्चित the Maverick effect, double star question है दोस्तों, ये पूछी जा सकती है आपसे। द मैवरिक इफेक्ट पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये लिखी है हरीश मेहता के द्वारा, ये आपको ध्यान में रखना है। बेसिकली इसमें जो नासकॉम इंडस्ट्री है उसके बारे में, साथ के साथ जो IT sector है उसकी एक तरह की जीवनी तैयार की गई है इस द मैवरिक इफेक्ट के द्वारा, ये आपको ध्यान में रखना है। बेसिकली हरीश मेहता के द्वारा लिखी गई है। डबल स्टार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अप्रैल 2022 में चर्चित डिकोडिंग इंडियन बाबू डोम पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये जो पुस्तक लिखी गई है ये अश्वनी श्रीवास्तव के द्वारा लिखी गई है, डिकोडिंग इंडिया बाबू डोम। ये आपको ध्यान में रखना है। जितने भी इंडिया में ब्यूरोक्रेट्स हैं, बड़े-बड़े जो आईएएस आईपीएस हैं, जो बाबूगिरी का काम करते हैं दोस्तों, उनके ऊपर ये पुस्तक लिखी गई है डिकोडिंग इंडियन बाबू डोम। बेसिकली जितने भी ब्यूरोक्रेट है उसमें दोस्तों इन्हें इस पुस्तक में उन्हें बाबू डोम के नाम से बुलाया गया है। ये पुस्तक लिखी गई है अश्वनी श्रीवास्तव के द्वारा, ये आपको ध्यान में रखना है। वितस्ता पब्लिशिंग प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा ही पब्लिश की गई है बुक। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अप्रैल 2022 में चर्चित बिरसा मुंडा जनजाति नायक एक पुस्तक रिलीज हुई थी दोस्तों, इसके लेखक कौन है? तो दोस्तों इसके जो लेखक हैं वो प्रोफेसर आलोक चक्रवाल हैं दोस्तों। आलोक चक्रवाल इनका नाम है दोस्तों। इन्होंने ये पुस्तक लिखी है, इसका नाम है बिरसा मुंडा जनजातीय नायक, ये आपको ध्यान में रखना है, जनजाति नायक। और दोस्तों ये आप देख सकते हैं फोटो में, इनका नाम है दोस्तों धर्मेंद्र प्रधान, जो कि वर्तमान में भारत के शिक्षा मंत्री हैं, उनके द्वारा ये पुस्तक रिलीज की गई। तो इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि शिक्षा मंत्री ने ये बुक पुस्तक रिलीज की है, इसलिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके लेखक ज़रूर याद रखना, नाम है इनका प्रोफेसर आलोक चक्रवाल, जिन्होंने ये पुस्तक लिखी है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अप्रैल 2022 में चर्चित क्वीन ऑफ फायर पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये पुस्तक लिखी गई है देविका रंगाचारी के द्वारा। किसके द्वारा? देविका रंगाचारी के द्वारा लिखी गई है। बेसिकली ये पुस्तक जो बेस्ड है वो रानी लक्ष्मीबाई, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के ऊपर लिखी गई है, ये आपको ध्यान में रखना है। किसने लिखी है? देविका रंगाचारी के द्वारा ही लिखी गई है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अप्रैल 2022 में चर्चित crunch time Narendra Modi's national security crisis. तो दोस्तों ये क्रंच टाइम एक बुक आई थी दोस्तों, जो कि नरेंद्र मोदी की हाल ही में सिक्योरिटी एक तरह से भंग हो गई थी दोस्तों, पंजाब का जब ये दौरा कर रहे थे उसके ऊपर ये पुस्तक लिखी गई है दोस्तों। ये जो लिखी है दोस्तों श्री राम चौलिया के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा? श्री राम चौलिया के द्वारा। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। ये किसने पब्लिश की है? मीनाक्षी लेखी ने पब्लिश की है, जो कि दोस्तों जो भारत के जो राज्य विदेश मंत्री की एक मंत्री हैं दोस्तों, यानी कि स्टेट एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं दोस्तों, इनका नाम है मीनाक्षी लेखी। इनके द्वारा ये पुस्तक रिलीज की गई। किसके द्वारा लिखी गई है? श्री राम चौलिया के द्वारा लिखी गई। इस बुक का क्या नाम है?
Crunch time, Narendra Modi national security crisis. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मार्च 2022 में चर्चित पूर्ति प्रदत्त श्री सौम्या पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये जो पुस्तक है, नाम जरूर याद रखना, स्फूर्ति प्रदत्त श्री सौम्या इस पुस्तक का नाम है। बेसिकली श्याम प्रसाद के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है, इनका नाम है के श्याम प्रसाद। और दोस्तों एम वेंकैया नायडू ने इसका पब्लिक जो रिलीज़ की दोस्तों, और एम वेंकैया नायडू कौन है? भारत के उपराष्ट्रपति हैं। और दोस्तों वो जो पुस्तक रिलीज़ करते हैं अपने आप में एक इंपॉर्टेंट पुस्तक होती है, डबल स्टार क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपसे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। मार्च 2022 में चर्चा में रही the little book of joy पुस्तक के लेखक कौन है? कई बार मैं आपको बता भी चुका हूँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पुस्तक है, क्योंकि दोस्तों the little book of joy जो पुस्तक है वो लिखी गई है दलाई लामा और डेसमंड टूटू के द्वारा। कभी-कभी आपको दलाई लामा ऑप्शन नहीं मिलेगा, डेसमंड टूटू एग्जाम में मिल जाएगा दोस्तों, अगर ये बुक आपसे पूछी गई तो याद रखना दलाई लामा और डेसमंड टूटू दोनों ने मिलकर ये पुस्तक लिखी है दोस्तों। बेसिकली इसका जो रिलीजमेंट है यानी कि रिलीज की जाएगी ये सितंबर 2022 में इसकी लॉन्चिंग की जाएगी। इसका नाम है दोस्तों the little book of joy, ये आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मार्च 2022 में गीतांजलि श्री द्वारा लिखित कौन सी पुस्तक अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के लिए सूची में शामिल हिंदी की पहली रचना बनी? तो दोस्तों आप देख सकते हैं फोटो में, इनका नाम है गीतांजलि श्री, इनकी एक बुक थी दोस्तों रेत समाधि, ये आपको ध्यान में रखना है। इन्होंने हिंदी में पुस्तक लिखी थी दोस्तों ये वाली, जिसका नाम था रेत समाधि। और आपको पता ही है अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार में वही पुस्तकें जाती हैं जो इंग्लिश में लिखी गई हैं। तो दोस्तों इस रेत समाधि बुक का इंग्लिश ट्रांसलेट किया गया, किसके द्वारा किया गया दोस्तों? डेजी रॉकवेल के द्वारा किया गया, जब जाके ये सूची में शामिल हुई अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार के में दोस्तों। अभी नॉमिनेट हुई है दोस्तों, पुरस्कार नहीं मिला। तो दोस्तों सूची में शामिल होने वाली पहली रचना बन गई है दोस्तों रेत समाधि, जो इंग्लिश में कहलाई गई Tomb of Sand. Daisy Rockwell ने टॉम ऑफ सैंड लिखी है दोस्तों, यानी कि जो गीतांजलि श्री ने जो हिंदी में जो शब्द लिखे थे, इसमें जो भी लाइन लिखी थी उसका इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया डेजी रॉकवेल के द्वारा, और ये नॉमिनेट की गई है इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार के द्वारा। इसका जो नाम है दोस्तों बुक का टॉम ऑफ सैंड नाम है, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। फरवरी 2022 में लॉन्च अगली महामारी को कैसे रोकें, how to prevent the next pandemic, very very important पुस्तक है दोस्तों। ये जो बुक लिखी है ये बिल गेट्स के द्वारा लिखी गई है दोस्तों, जो कि माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक हैं दोस्तों, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और हाल ही में पुस्तक लिखी है इन्हें how to prevent the next pandemic, क्योंकि दोस्तों अभी कोरोना आया, हो सकता है कोरोना की कोई नई वेव आ जाए, उसके ऊपर ये पुस्तक लिखी है how to prevent the next pandemic. Basically जितने भी फ्यूचर में पेंडेमिक्स आने वाले हैं दोस्तों कोरोना से रिलेटेड या जो भी महामारी आने वाली है, उनको रोकने के लिए इसमें तरीके सुझाए गए हैं। बिल गेट्स के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है।
अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। फरवरी 2022 में लॉन्च फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखक कौन है कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, double star triple star question है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जा सकता है। ये जो पुस्तक लिखी है दोस्तों किरण बेदी के द्वारा लिखी गई है, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और ये पहली महिला आईपीएस भी रही हैं जो कि रिटायर हो चुकी हैं। साथ के साथ इससे पहले ये लेफ्टिनेंट गवर्नर भी बनी थी पुडुचेरी की, अब हट गई हैं दोस्तों। इनका नाम है किरण बेदी और हाल ही में इन्होंने पुस्तक निकाली है दोस्तों फियरलेस गवर्नेंस, ये आपको ध्यान में रखना, पूछा जा सकता है इनके बारे में। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मार्च 2022 में लॉन्च उगलिल ओरुवन, ये आपको ध्यान में रखना है। इसका जो इंग्लिश अनुवाद होता है वन एमोंग यू होता है, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। तमिल भाषा में बेसिकली उंगलिल ओरुवन, इसे इंग्लिश में कहेंगे हम दोस्तों, क्या कहेंगे, वन एमोंग यू, यानी कि आप में से एक। तो दोस्तों ये जो पुस्तक है एक तरह की autobiography है, ये आपको ध्यान में रखना। किस किस राज्य के मुख्यमंत्री की autobiography है तो दोस्तों ये है तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर, इनका नाम है एम के स्टालिन, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। ए I D M के की सरकार है कहाँ पर दोस्तों, तमिलनाडु में, ये आपको ध्यान में रखना है। एम के स्टालिन इसके मुख्यमंत्री हैं तमिलनाडु सरकार के, और इन्होंने एक पुस्तक लिखी है वन एमोंग यू, बेसिकली इनकी आत्मकथा है, इन्होंने अपने बारे में इस पुस्तक का पुस्तक में जिक्र किया है, ये आपको ध्यान में रखना है। ये जो बुक लॉन्च की गई दोस्तों कांग्रेस के राहुल गांधी के द्वारा ये पुस्तक रिलीज की गई, ये आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। फरवरी 2022 में launch a nation to protect पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये जो पुस्तक लिखी गई है ये लिखी गई है प्रियम गांधी मोदी के द्वारा। इस पुस्तक का नाम है ए नेशन टू प्रोटेक्ट, यानी कि एक नेशन को हमें बचाना है। तो दोस्तों ये प्रियम गांधी मोदी के द्वारा ये लिखी गई है, ये आपको ध्यान में रखना है। और भारत के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं मनसुख मांडविया, उनके द्वारा इस पुस्तक का विमोचन किया गया। बेसिकली ये जो बुक बेस्ड है ये कोविड क्राइसिस में बेस्ड है, कैसे मोदी जी ने देश को संभाला कोविड पीरियड के दौरान और आगे जितने भी पेंडेमिक होने वाले हैं उसके बारे में चर्चा भी की गई है। प्रियम गांधी मोदी के द्वारा लिखी गई है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मार्च 2022 में किसने मानसून पुस्तक लॉन्च की? इस पुस्तक का क्या नाम है? मानसून बेसिकली एक पोएम है, ये आपको ध्यान में रखना है, जो कि साहित्य अकेडमी के द्वारा पब्लिश की गई है। डब्ल्यू डबल स्टार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है दोस्तों। इस पुस्तक का क्या नाम है? बेसिकली एक पोएट्री है, पोएम है, यानी कि इस पुस्तक में पोएम का संकलन किया गया है जिसका नाम रखा गया मानसून। और ये पुस्तक जो लिखी गई है अभय के के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा रिलीज किया गया? साहित्य अकेडमी के द्वारा रिलीज किया गया। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में है। अगले क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। मार्च 2022 में द मिलेनियन योगी पुस्तक किसने लिखी? तो दोस्तों ये जो पुस्तक लिखी गई है दोस्तों दीपम चटर्जी के द्वारा लिखी गई है दोस्तों, ये आपको ध्यान में रखना है। इस पुस्तक का नाम है द मिलेनियन योगी। तो दोस्तों ये योगी आदित्यनाथ के ऊपर नहीं है, ये गलत आप समझना नहीं कि चीफ मिनिस्टर यूपी, जो यूपी के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उनके ऊपर है, क्योंकि इसमें द मिलेनियल योगी नाम लिख रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों। बेसिकली ये जो पुस्तक लिखी गई है ये जो जयशंकर प्रसाद हैं दोस्तों उनके ऊपर ये पुस्तक लिखी गई है, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों।
दीपम चटर्जी के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। अगले क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, फरवरी 2022 में launch golden boy Neeraj Chopra पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों ये एक तरह की बायोग्राफी है जो कि गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा के ऊपर लिखी गई है। इस पुस्तक का क्या नाम है? Golden boy Neeraj Chopra biography है। किसने लिखी है दोस्तों? नवदीप सिंह गिल के द्वारा लिखी गई। किसके ऊपर? नीरज चोपड़ा जी के ऊपर। ये आपको ध्यान में रखना है, जिन्होंने जापान सॉरी टोक्यो ओलंपिक में दोस्तों स्वर्ण पदक जीता था जेवलिन थ्रो में, उनके ऊपर एक तरह की शॉर्ट बायोग्राफी रिलीज की गई है नवदीप सिंह गिल के द्वारा। ये ऑथर हैं दोस्तों इस पुस्तक के, जिसका नाम है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा। ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जनवरी 2022 में launch the ten trillion dollar dream पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों चर्चित में रही थी जनवरी में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पुस्तक है दोस्तों। ये जो पुस्तक लिखी गई है, ये पुस्तक लिखी गई है दोस्तों सुभाष चंद्र गर्ग के द्वारा, जो कि भारत के पूर्व फाइनेंस सेक्रेटरी भी, वित्त सचिव भी रह चुके हैं। ये आपको ध्यान में रखना है। इस पुस्तक का नाम है the ten trillion dollar dream, ये आपको ध्यान में रखना है। यानी कि बेसिकली इंडिया के ड्रीम के बारे में बताया गया कि इंडिया का कैसे टेन ट्रिलियन डॉलर ड्रीम पूरा होगा। तो सुभाष चंद्र गर्ग के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले वीडियो के साथ एक बार फिर मैं हाजिर हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।